नमस्कार, स्वागत है आपका suniye sach में। मैं हूं नीलू व्यास और Satya Hindi डॉट कॉम का ये वो प्लेटफॉर्म है जहां से सोमवार से शनिवार मैं लाती हूं आपके लिए दिन भर की पांच बड़ी खबरें, खबरों के पीछे का विश्लेषण और उसके पीछे का सच, क्योंकि आपको जानना चाहिए सच। चलिए शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। संसद में हंगामा, साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने दो बार माफी मांगी। उधर प्रज्ञा ठाकुर को आतंकी कहने पर बोले राहुल, बयान पर कायम हूं। जीडीपी में छह सालों में सबसे बड़ी गिरावट चार दशमलव पांच परसेंट पर पहुंची। उधर महाराष्ट्र सरकार शनिवार को साबित करेगी बहुमत। और हैदराबाद रेप केस में टायर पंक्चर होने पर मांगी मदद, रेप कर जलाया। तो इन सारी खबरों से आपको रूबरू कराएंगे, लेकिन शुरुआत करते हैं आज की हमारी पहली बड़ी खबर से, और वो खबर जुड़ी हुई है प्रज्ञा ठाकुर के विवादित बयान से। भोपाल से भारतीय जनता पार्टी की सांसद साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने आज लोकसभा में दो बार माफी मांगी। महात्मा गांधी के हत्यारे नाथूराम गोडसे को देशभक्त बताने वाले बयान पर विपक्ष ने भारी हंगामा किया था, जिसके बाद शुक्रवार को प्रज्ञा ठाकुर ने माफी मांगी। लोकसभा में उन्होंने कहा कि मैंने नाथूराम गोडसे को देशभक्त नहीं कहा, फिर भी अगर किसी को ठेस पहुंचती है तो क्षमा चाहती हूं। तो आज अगर प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने अगर माफ़ी भी मांगी संसद में तो बहुत ही ड्रामेटिक तरीके से माफ़ी मांगी, और उन्होंने जो सबसे पहली जो उनकी अपॉलोजी आई थी, यानी कि जो पहला माफ़ीनामा उनका जो था, जो उन्होंने कबूला संसद में, उन्होंने कहा कि आ, मुझे भी गलत आरोप मेरे ऊपर भी लगाए गए थे, मुझे बोला गया कि मैं आतंकवाद आतंकवादी हूं, और जबकि वो सारे चार्जेस प्रूव नहीं हुए हैं, और मेरे बयानों को तोड़ा मरोड़ा गया। तो इस तरीके की के जो इनका जो स्टेटमेंट आया था, अपोलोजेटिक स्टेटमेंट जो था संसद में, वो उन्होंने इस पर ये बातें कही। तो उसके बाद बहुत हंगामा हुआ और जितने विपक्ष के नेता थे, खासकर जो कांग्रेस के, उन्होंने जय महात्मा गांधी और डाउन डाउन गोडसे के गोडसे के नारे लगाए। और उसके बाद आ, आ, सारा जो विपक्षी जो दल था वो उठकर खड़ा हो गया और संसद में इस पूरे मामले पर काफ़ी हंगामा मचा हुआ था। लेकिन आज सवाल उठता है कि क्या माफ़ी मांगने के बाद भी प्रज्ञा सिंह ठाकुर कोई सबक सीखेंगी? क्या गारंटी है कि वो अब फिर से कोई विवादित बयान नहीं देंगी या गोडसे के बारे में ही वो कुछ नहीं कहेंगी? क्योंकि पिछले बार भी हुआ था, उन्हें शो कॉज नोटिस मिला था जब उन्होंने गोडसे को राष्ट्रभक्त बताया। अब इस बार फिर से वो गोडसे को राष्ट्रभक्त राष्ट्रभक्त बताने बताए जाने की वो बात कर रही हैं। तो इसकी कोई गारंटी नहीं है कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर अगली बार गोडसे के बारे में कुछ नहीं बोलेंगी या किसी तरीके का विवादित बयान नहीं देंगी। हालांकि उन्हें डिफेंस पैनल से हटा दिया गया है। लेकिन जो हैरानी की बात है वो ये है कि कल जितने भी शीर्ष नेता थे, चाहे वो राजनाथ सिंह हो, चाहे जे पी नड्डा हो जो केंद्रीय मंत्री हैं, उन्होंने कहा कि नहीं, प्रज्ञा सिंह ठाकुर के खिलाफ कड़ा कड़ा एक प्यूनिटिव एक्शन लेना चाहिए और इस तरीके की जो स्टेटमेंट्स हैं उनको कंडेम करना चाहिए। लेकिन आज निशिकांत दुबे जो कि एक बीजेपी की लीडर है, वो आज प्रज्ञा सिंह ठाकुर के समर्थन में आ गए जब उन्होंने राहुल गांधी पे तंज कसा था। तो उसके बारे में हम अपनी अगली खबर में आपको बताते हैं। प्रज्ञा ठाकुर ने बिना नाम लिए कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर तीखा हमला करते हुए कहा कि सदन के एक सम्मानित नेता ने मुझे आतंकवादी कहा। उन्होंने कहा कि मेरे खिलाफ कोई आरोप साबित नहीं हुआ है, लेकिन इस तरह की बात कहना एक महिला का अपमान है। जिसके बाद बीजेपी के सांसद राहुल गांधी से माफी मांगने के लिए कहने लगे। हालांकि राहुल गांधी ने माफी मांगने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं अपने बयान पर कायम हूं और माफी नहीं मांगूंगा। बता दें, बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने तो राहुल गांधी के बयान को महात्मा गांधी की हत्या से भी बदतर कृत्य बता दिया। तो अब आप ये देख लीजिए कि जो आ, कुल मिलाकर जो प्रज्ञा ठाकुर का बयान है उस पर भी काफ़ी राजनीति इस समय हो रही है। ये मामला अगर आप देखें तो अगर प्रज्ञा ठाकुर ने माफ़ी मांग ली तो उसे ख़त्म हो जाना चाहिए था ना। तो विपक्ष इसे ख़त्म करने के मूड में दिख रहा है, क्योंकि राहुल गांधी ने कह दिया है कि नहीं, मैं अपना बयान वापस नहीं लूंगा, ना मैं माफ़ी मांगा ना मैं माफ़ी मांगूंगा और मैं अपने बयान पे कायम हूँ, जो उन्होंने ट्विटर पे लिखा था कि प्रज्ञा ठाकुर एक टेररिस्ट हैं। तो अगर राहुल गांधी अपने उस पर अड़े हुए हैं, अपनी जिद पर अड़े हुए हैं कि नहीं वो आ, मैं अपने बयान पे कायम हूं, तो उधर निशिकांत दुबे ने आ, कहा है कि ये तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हत्या से भी बड़ा मामला है और आ, इसे बहुत सीरियसली देखना चाहिए। अब आपको बता दें कि सूत्रों के हवालों से ऐसी खबरें आ रही हैं कि शायद प्रिविलेज मोशन इस पूरे केस में फाइल किया जाएगा, लेकिन ये अभी स्पष्ट नहीं आ, मैं कह सकती हूँ कि प्रिविलेज मोशन आया है या नहीं आया है, लेकिन ऐसी सूत्रों के हवालों से खबरें आ रही हैं कि इस मामले में शायद प्रिविलेज मोशन फाइल किया जाएगा, लेकिन इस पर अभी कोई स्पष्टीकरण नहीं है। लेकिन एक और जो मुद्दा है और एक और नज़रिए से इस पूरे बयान को, जो गोडसे का बयान है, वो देखना चाहिए कि गोडसे का बयान किस समय आया। जिस समय महाराष्ट्र में राजनीतिक उथल पुथल चल रही थी, उसके बाद शिवसेना, एन सी पी और कांग्रेस की वहां सरकार बनी और बीजेपी बिल्कुल बैकफुट पर आ गई और ऐसा लगा कि बीजेपी की दुनिया खत्म हो चुकी है महाराष्ट्र में। इसी बीच अचानक गोडसे का बयान आता है और जो प्रज्ञा ठाकुर बोलती हैं, और अचानक महाराष्ट्र की राजनीति से सारा अटेंशन हटकर प्रज्ञा ठाकुर के विवादित बयान पर चला जाता है। तो इस पर गौर करिएगा कि इसमें क्या सच्चाई नहीं कि क्या इस समय केंद्र सरकार प्रज्ञा सिंह ठाकुर के बयानों के जरिए क्या जो महाराष्ट्र में हालात हैं या जो रियल मुद्दे हैं, जैसे इकोनॉमिक स्लो डाउन है और जो आर्थिक मंदी, सुस्ती और जो बाकी जितने भी इश्यूज हैं इस समय, जो ज्वलंत मुद्दे हैं, क्या उनको फोकस में नहीं रखना चाहती है और इसलिए साध्वी प्रज्ञा ठाकुर का जो बयान है वो सुर्खियों में आया हुआ है। तो इस पर भी आप गौर करिएगा कि किस तरह से महाराष्ट्र से पूरा अटेंशन डिफ्लेक्ट करने की कोशिश की है सरकार ने। इकोनॉमिक स्लो डाउन एक बड़ी खबर है, उस पर कोई चर्चा नहीं हो रही है, उस पर कोई बयान नहीं आ रहा है और शायद ऐसा लगता है कि सरकार उससे चर्चा करने के मूड में भी नहीं है। तो क्या साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर का बयान हम इस प्रिज्म से देख सकते हैं कि ये बयान इसलिए आया है क्योंकि जो रियल इश्यूज हैं, जो रियल मुद्दे हैं, उनसे सरकार ध्यान भटका सके। लेकिन फिलहाल जो अगर गोडसे के कमेंट की हम पर से अगर बात करें तो उसकी भत्सना करनी चाहिए, उसे कंडेम करना चाहिए। और आज प्रज्ञा ठाकुर ने माफ़ी ज़रूर मांगी है, और वो भी तब जब एक बार उन्होंने टर्म्स एंड कंडीशंस पे माफ़ी मांगी, उसके बाद जो स्पीकर थे ओम बिरला, उन्होंने एक सर्वदलीय बैठक बुलाई और जिस तरह से पार्टी ने अग्री किया, पार्टीज़ के अग्री करने के बाद, उनकी रजामंदी के बाद उन्होंने अपना दूसरा अपॉलोजी इशू किया था। तो आज सवाल ये है कि माफ़ी मांगने के बाद क्या प्रज्ञा सिंह ठाकुर गोडसे पर अपना मुंह बंद करेंगी? क्या गारंटी है कि वो फिर से कोई ऐसा बयान नहीं देंगी? इसे केंद्र सरकार बताएगी और अगर ऐसा कोई बयान आएगा तो हम आपके समक्ष फिर से हाजिर होंगे। आइए अब अपनी तीसरी खबर की ओर रुख करते हैं। सुस्ती के दौर से गुजर रही भारतीय अर्थव्यवस्था को एक और झटका लगा है। चालू वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही में भारत की जीडीपी का आंकड़ा चार दशमलव पाँच फीसदी पहुंच गया है, जो जनवरी मार्च दो हज़ार तेरह के बाद से सबसे बड़ी गिरावट है। इससे पिछली तिमाही में जीडीपी की दर पाँच फीसदी पर थी। वहीं बीते अक्टूबर महीने में भारत के कोर सेक्टर्स में एक बार फिर बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। सरकार के ताजा आंकड़ों के मुताबिक एक साल पहले के मुकाबले कोर सेक्टर्स में पाँच दशमलव आठ फीसदी की कमी आई थी। तो हैरानी की बात नहीं है, क्योंकि बहुत सारी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं जिन्होंने ये कह दिया था कि जो हमारा जो सितंबर का क्वार्टर है उसमें जीडीपी ग्रोथ पाँच परसेंट से कम होगी। अब ये कौन कौन सी क्रेडिट एजेंसीज हैं जिन्होंने क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज जिन्होंने पहले से ये कहा था कि पाँच परसेंट से कम आएगा? पहला तो Fitch group firm India ratings ने ऑलरेडी फोरकास्ट कर दिया था कि पाँच परसेंट से कम होगा। उधर आई सी आर ए उसने भी यही कहा था कि लगभग पाँच परसेंट से कम ही आएगा। उधर सिंगापुर का जो डी बी एस बैंक है उसने भी यही कहा था कि पाँच परसेंट से कम की गिरावट आएगी। तो सीधा साधा अगर आप रीजंस देखें कि क्या रीज़न है और अगर किस दिशा में चीज़ें चल रही हैं और जो आर्थिक मंदी है, सुस्ती है, उस पर कंज्यूमर्स पे क्या इफेक्ट पड़ा है। कंज्यूमर्स ने खरीदारी बंद कर दी है, चाहे वो बड़ी चीज़ों की सेल हो, चाहे आप कार्स को ले लीजिए या छोटे बिस्किट के पैकेट्स हों, उन पर भी एक डेटा आया था कि किस तरह से लोगों ने बिस्किट्स को खरीदना बंद कर दिया है। उधर जो बेरोजगारी का डेटा है वो पिछले पैंतालीस सालों में सबसे निचले पायदान पर इस समय चल रहा है। फैक्ट्री आउटपुट वो श्रिंक कर कर चार दशमलव तीन परसेंट पर आ गई है। अब सरकार ने बहुत सारे कदम उठाए हैं। उन्होंने आर बी आई ने अपने रेट्स को कट किया था, एक सौ पैंतीस बेसिस पॉइंट्स को कट किया, फिर उसके बाद कॉर्पोरेट टैक्स रेट को घटाया गया, जितने भी नेशनलाइज्ड बैंक्स थे उनका मर्जर किया गया, एक स्पेशल फंड बनाया गया रियल एस्टेट सेक्टर के लिए। लेकिन इन सारे मेजर्स के बावजूद कोई किसी भी तरीके का मोमेंटम नज़र नहीं आ रहा है जिससे कि एक पॉजिटिव सेंटिमेंट क्रिएट हो सके। और सरकार हमेशा यही कहती है, आज जो इकोनॉमिक एडवाइज़र है उन्होंने भी कहा और पिछले दिनों में हमने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को भी ये कहते हुए सुना था कि हमारे जो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स हैं वो बहुत स्ट्रांग हैं। तो मेरा सवाल ये है कि अगर हमारे इकोनॉमिक फंडामेंटल्स स्ट्रांग हैं तो ये इस तरीके का जो डेटा आ रहा है हर सेक्टर से, चाहे वो कंज्यूमर एक्सपेंडिचर का डेटा हो, चाहे अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा हो, चाहे वो जीडीपी फिगर्स हो, आज क्या कारण है कि इन ये जो डेटाज हैं ये दिन पर दिन नीचे चलते चले जा रहे हैं। अगर सरकार के इतने ही कारगर कदम होते तो शायद डेटा में कुछ सुधार होता। यानी कि कुल कुल मिला के जो पिक्चर है वो बहुत रोजी नहीं है और एक बहुत ही मायूस करने वाले ये फिगर्स हैं वो इस समय आ रहे हैं और सरकार इसे कैसे निपटेगी। और कहते हैं कि जो इकोनॉमिक मंदी है, जो आर्थिक मंदी का जो मुद्दा मुद्दा होता है वो किसी न किसी सरकार के लिए हमेशा, अगर आप पॉलिटिकल हिस्ट्री उठा के देखें तो वो सरकार के पतन का बहुत बड़ा कारण बना है। तो आ, मोदी सरकार को ये देखना होगा कि कैसे इकोनॉमिक फंडामेंटल्स को और स्ट्रॉन्ग करें ताकि एक पॉजिटिव सेंटिमेंट मार्केट में क्रिएट हो सके, लोग खरीदारी ज़्यादा कर सकें। लेकिन फिलहाल जो अभी डेटा आ रहा है वो बिल्कुल भी एनकरेजिंग डेटा नहीं है और कुल मिलाकर एक आर्थिक मंदी और सुस्ती की जो हम बात करते हैं उससे एक बहुत मायूसी का माहौल है। आइए अब अपनी अगली खबर की ओर रुख करते हैं। महाराष्ट्र में उद्धव सरकार कल यानी तीस नवंबर को शिवसेना बहुमत साबित करेगी। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने बहुमत साबित करने के लिए उद्धव ठाकरे को तीन दिसंबर तक का वक्त दिया है। वहीं दूसरी तरफ आज शिवसेना नेता संजय राउत ने देश भर में गैर बीजेपी राजनीतिक मोर्चा बनाने की बात कही है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि अब गोवा में नया राजनीतिक समीकरण आकार ले रहा है और जल्द ही महाराष्ट्र की तरह गोवा में भी चमत्कार हो सकता है। इसके बाद हम दूसरे राज्यों में जाएंगे, हम देश में गैर बीजेपी राजनीतिक मोर्चा बनाना चाहते हैं। तो जहां तक फ्लोर पर मेजॉरिटी प्रूव करने की बात है तो मुझे नहीं लगता कि उद्धव ठाकरे के सामने ये इतनी बड़ी चुनौती है मेजॉरिटी को प्रूव करना। वो शायद बहुत आराम से मेजॉरिटी को प्रूव कर लेंगे, लेकिन उनके लिए बड़ी चुनौती क्या है? बड़ी चुनौती ये है कि वो सरकार तीन डिफरेंट पार्टीज मिलकर ये कैसे चलाएंगे। उनका कॉमन मिनिमम जो प्रोग्राम है वो तय हो गया है, उसको एक सेक्युलर धर्मनिरपेक्ष एक आकार दिया गया है और कहा है कि कोई भी ऐसा जो सांप्रदायिक मुद्दा है वो उसमें नहीं आया जाएगा और अगर आया भी तो उस पर तीनों दल बैठकर बात करेंगे। किसानों पे एक इम्पॉर्टेंट फोकस उनका रहेगा, जॉब्स पर फोकस रहेगा। लेकिन आज क्या गारंटी है कि जो हम हालात हमने कर्नाटका में देखा था, जिस तरीके से सरकार को वहां पर गिराया गया था, तो क्या उद्धव ठाकरे अपनी सरकार बचा पाएंगे और अगर बचा पाएंगे तो कितने दिन बचा सकते हैं, क्योंकि और राज्यों में भी चुनाव हो रहे हैं और जैसा आपने संजय राउत को सुना कहते हुए कि वो एक गैर बीजेपी मोर्चा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। पहला एग्जाम्पल उन्होंने गोवा का दिया कि वहां पर भी चमत्कार होगा, तो बीजेपी में जो केंद्रीय लीडरशिप है उसे भी शायद अपनी आंखें खोल कर रखनी होगी, क्योंकि शिवसेना का जो मनोबल है वो इस समय बहुत बढ़ा हुआ है और शायद जिस रोल में बीजेपी को देखा जा रहा था पहले, अब वो शिवसेना उस रोल में आ सकती है और अपने फुटप्रिंट्स को धीरे धीरे महाराष्ट्र के बाहर भी वो बढ़ाएगी और ऐसी कोशिश ज़रूर करेगी कि एक नॉन बीजेपी फ्रंट का सहारा लेकर शिवसेना अपने फुटप्रिंट्स को पूरे देश में बढ़ाए। अभी शिवसेना एक महाराष्ट्र में बेस हुई एक पार्टी मानी जाती है और अब धीरे धीरे करके अब वो और राज्यों में भी जाएंगे। तो बीजेपी जो केंद्रीय सरकार है उसे क्या रोक पाएगी और क्या जो ये एंटी बीजेपी फ्रंट बन रहा है ये कितना कारगर साबित होगा। अब आपको ध्यान दिला दें कि बहुत जल्दी चुनाव है झारखंड में, उसके बाद दिल्ली में और उसके बाद बंगाल है हमारा जो अगला पड़ाव है दो हज़ार इक्कीस का। तो कई राज्यों में चुनाव है और अब यही देखना होगा कि क्या ये एंटी बीजेपी फ्रंट क्या शिवसेना की अगुवाई में होता है और अगर बनता है तो बीजेपी इसे कितना चेकमेट कर पाती है। तो कांटे की टक्कर दिख रही है और अभी तक जिसे विपक्ष को कहा जा रहा था कि उसमें कोई स्पाइन नहीं है, बिल्कुल रीढ़ विहीन है, उनके पास कोई एजेंडा नहीं है, तो अचानक से महाराष्ट्र ने पूरे विपक्ष को बिल्कुल जिंदा कर दिया है। और जिस तरह से एकजुट होकर ये पार्टीज आगे बढ़ रही हैं और शरद पवार की अगुवाई में जिस तरह से ये पूरा फ्रंट खड़ा हुआ है और आज शिवसेना का मनोबल भी बढ़ा हुआ है, तो ताजुब नहीं होगा कि ये एंटी बीजेपी फ्रंट अपने पांव पूरे देश में भी पसार सकता है। तो अगर मोदी जी को और अमित शाह को चौकन्ना रहना है तो उसी तरह से इस एंटी बीजेपी फ्रंट को भी चौकन्ना रहना होगा, क्योंकि दोनों तरफ से चालें बहुत सारी चली जाएंगी। आइए अब अपनी अगली खबर की ओर रुख करते हैं। गैंगरेप के मामले में हैदराबाद की साइबराबाद थाना पुलिस ने अब तक चार लोगों को गिरफ्तार किया है। इसमें दो गाड़ी के ड्राइवर और एक क्लीनर हैं। पुलिस ने कहा है कि पहले इन लोगों ने पीड़िता को किडनैप किया और फिर गैंगरेप किया और बाद में उसे मौत के घाट उतार दिया। वहीं तेलंगाना के गृह मंत्री ने असंवेदनशील बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि पीड़िता शिक्षित होने के बावजूद उसने अपनी बहन को फ़ोन किया, उसे पुलिस को फ़ोन करना चाहिए था। तो मेरा सवाल ये है कि जो ये गृह मंत्री हैं, आज ये इतना असंवेदनशील बयान कैसे दे सकते हैं? एक महिला का अगर टायर पंक्चर हो गया है तो उसे सबसे पहले वो शायद अपने किसी घर वाले को ही फ़ोन करेगी या घर में उसका भाई बहन जो भी होगा उसे फ़ोन करेगी, लेकिन उसे इस बात का अंदेशा नहीं था कि जो दो लोग आए और उसकी हेल्प कर रहे थे, उसकी मदद कर रहे थे, वो उसके साथ इस तरीके का बर्ताव करेंगे कि उसके साथ रेप करेंगे और फिर उसे मार डालेंगे। शायद इस बात की उसे महिला को उम्मीद नहीं थी। तो जो हमारे नेता हैं वो इतने जब वो इतने असंवेदनशील हैं तो हम जो दरिंदे हैं हम उनसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं। और ये एक और घिनौना मामला सामने आया है। आपको दो हज़ार बारह का जो दिल्ली का गैंगरेप था वो याद था कि कितना प्रोटेस्ट हुआ और कितना उस उस समय विरोध प्रदर्शन हुआ इसको लेकर, जो गाइडलाइंस आई और लॉज में और कानून में चेंजेस लाए गए, हर कॉर्पोरेट ऑफिसेज के गाइडलाइंस बनाई गई कि रात में अगर महिला जाएंगी तो उनके साथ पुलिस होगी। तो इन सारी गाइडलाइंस के बावजूद और एक एटलीस्ट जो प्रेजेंट सरकार है वो ये दिखाती है कि महिलाओं के प्रति वो बहुत संवेदनशील है, लेकिन इन सब के बावजूद जो आंकड़े हैं और जो दर्शाते हैं जो क्राइम अगेंस्ट वुमेन के, जो महिलाओं के प्रति जितने भी इस तरीके की हिंसक वारदातें हो रही हैं वो बढ़ रही हैं। और इसका जो सीधा साधा संकेत है वो है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो का डेटा, और वो डेटा है जो दो हज़ार सत्रह का जो लेटेस्ट डेटा है उसमें पुलिस ने तैंतीस हज़ार छः सौ अट्ठावन केसेस रेप के यानी कि बलात्कार के रजिस्टर किए हैं, यानी कि एक दिन में बानवे रेप केसेस रजिस्टर हुए हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये सारे कानून धरे के धरे हैं और जिस तरह से ये वारदातें हो रही हैं, ऐसा नहीं लग रहा है कि कानून के बावजूद और इतनी संवेदनशीलता बढ़ने के बावजूद, हमने महिला पुलिस थाने बनाए हैं, उसके बावजूद कहीं भी इन क्राइम में, इस इस तरीके के क्राइम में कोई गिरावट नज़र नहीं आ रही है। और मेरा सवाल ये है कि एक कानून की व्यवस्था की बात जब हम करते हैं, उसके साथ साथ एक सामाजिक मुद्दा भी जुड़ा हुआ है। आज वो दो लोग जो बाइक बाइक पर चढ़कर आए, उन्होंने उस डॉक्टर से कहा कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा और मदद करने के बहाने उन्होंने उसका बलात्कार किया, फिर उसे मार डाला। तो मानसिकता आप सोचिए कि कहाँ जा रही है। और मानसिकता की जब मैं बात करती हूँ तो आज घरों में, परिवारों में, हम फैमिलीज़ में ये बात करते हैं कि महिलाओं को देर रात नहीं जाना चाहिए, उन्हें ऐसे कपड़े नहीं पहनने चाहिए। तो क्या माँ बाप आज अपने बेटों के लिए ये बात कहते हैं कि उन्हें देर रात घर से नहीं जाना चाहिए, उन्हें इस तरीके के कपड़े नहीं पहनने चाहिए? तो कहीं ना कहीं जो बॉयज़ की अपब्रिंगिंग है, जिस तरह से लड़कों को पाला जाता है बचपन से, ये सीधा साधा मामला एक उससे भी जुड़ा हुआ है कि परिवार में जो परवरिश होती है लड़कों की, जो मेल चाइल्ड की जो परवरिश होती है वो किस तरह से होती है। और ये मानसिकता जब तक नहीं बदलेगी तब तक ऐसी वारदातें अंजाम लेती रहेंगी और इस तरीके की घटनाएं होती रहेंगी। तो मेरी ओर से पांच बड़ी खबरों में इतना ही। अपने कमेंट्स और सजेशन ज़रूर दीजिएगा। मेरा ट्विटर हैंडल एट नीलू थ्री वन सेवन पे ज़रूर लिखिएगा। इसी बेबाकी के साथ आपको सुनाती रहूँगी सच। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।